Hello friends, welcome to my channel gharelubhojan. आज हम बनाएंगे besankisabzi लच्छे पराठे के साथ। तो ये बहुत ही झटपट रेडी होने वाली सब्जी है और बहुत अलग तरीके से। तो आइए फिर हम इसकी तैयारी करते हैं। तो इसके लिए हमने गहरा बाउल ले लिया है और उसमें मेज़रमेंट के हिसाब से एक कटोरी besan मैंने लिया है। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तो तीखे के हिसाब से आप इसको घटा बढ़ा लेंगे, और आधा चम्मच धनिया पाउडर। मैंने डाला आधा चम्मच साबुत जीरा। इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे, हींग डालेंगे इसमें, तो हींग इसमें ज़रूर डालना है, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अभी फ़िलहाल जितना हमने besan लिया है उसी के हिसाब से नमक डालेंगे। और आधा चम्मच है ये मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है, तब इसको डालेंगे ज़रूर, क्योंकि जो हम जिस तरीके से बेसन की सब्ज़ी हम बनाएंगे तो उसमें ऑयल डालना बहुत ज़रूरी होता है ताकि वो आपस में चिपके ना। तो जब हम बनाएंगे लास्ट में ना, तब आपको पता चलेगा कि इसमें तेल क्यों ज़रूरी है डालना, तो उसको मैं बताऊंगी। तो इसको आपस में मिक्स करके मसालों को और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका टाइट डो रेडी करेंगे। तो इसमें बहुत थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, क्योंकि ज़रा भी अगर थोड़ा सा अधिक पानी पड़ा तो besan बिल्कुल गीला हो जाएगा, तो नहीं बन पाएगी सब्जी। तो इसलिए बहुत थोड़ा पानी डालकर इसको मसलते हुए आटे की तरह, आटे से भी टाइट रहेगा ये डो रेडी करेंगे इसका। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, एक एक चम्मच पानी डालते हुए। आपको जैसे लगे कि आप बना रहे हैं तो खुद पता चलेगा कि कितना अभी इसमें पानी की ज़रूरत है। इसमें ये देखिए, तो थोड़ा सा मैंने तेल डाला है ना, तो उसके हिसाब से थोड़ा सा टाइट बनता भी है ये डो। तो इसी हिसाब से हमें डो रेडी करना है। तो थोड़ा सा हाथ में अभी तेल लगाकर इसको थोड़ा सा आपस में मिक्स कर लेंगे, थोड़ा स्मूथ हो जाए। तो मसल लेंगे हाथ में तेल लगा के अच्छे से, और इसको छोटे-छोटे गोलियों में पार्ट कर लेंगे। हमारे मुट्ठी में जितना बड़ा बॉल आए आसानी से उतना बड़ा ही करेंगे, उससे बड़ा नहीं करेंगे। ये तीन बॉल में हमारा रेडी हुआ है। ग्रेवी के लिए मैंने दो बड़े साइज का प्याज बारीक काट लिया है और दो बड़े साइज का टमाटर प्यूरी मैंने बनाया है। मसाले में अभी फ़िलहाल मैंने इतना ही तैयार किया है, आगे मैं सूखे मसाले ऐड करूँगी इसमें। तो मैंने कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। अब इसमें दो बड़े चम्मच सरसों के तेल डालेंगे। मैं तो सरसों के तेल में बना रही हूँ, आपको जो मतलब आप जो खाते हैं cooking ऑयल आप वही यूज करिए, लेकिन सरसों के तेल में थोड़ा फ्लेवर अच्छा आता है सब्जी का। अब इसमें साबुत जीरा डालेंगे आधा चम्मच और थोड़ा सा ये मेथी दाना और हींग डाल देंगे इसमें। हींग तो ज़रूर डालिएगा दोस्तों इस टाइम भी, और besan का जो हम लोग डो रेडी किए उसमें भी। तो प्याज को मैंने डाल दिया है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे।
इसको चलाते हुए भून लेंगे, नहीं तो ऐसे छोड़ देंगे ना तो फिर कहीं ज़्यादा ब्राउन ज़्यादा कम, वैसे वैसे बराबर देखिए ब्राउन होगा हुआ है। तो इसमें हम अभी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और हमने जो टमाटर का प्यूरी रेडी किया था उसको ऐड कर देंगे। अब इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करते हुए हम इसको अच्छे से भून लेंगे। टमाटर का कच्चापन जो है ख़त्म हो जाए। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे तो हमने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप अपने हिसाब से तीखे के अकॉर्डिंग डालिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच भर के मैंने डेंगी मिर्च लिया है, जो कि सब्जी का कलर के लिए होता है। ये कलर अच्छा आता है और तीखा नहीं होता है, तो आप डाल सकते हैं एक चम्मच पूरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा सा मस, पानी ऐड करेंगे क्योंकि बिल्कुल सूखा है मसाला तो जलने का चांस रहता है। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे आपस में मिक्स हो जाए मसाले और अच्छे से भुन जाए। इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि मैं तो स्टील की कढ़ाई में बना रही हूँ ना, तो स्टील कढ़ाई में तो और जल्दी पानी मतलब सूख जाता है। तो आप जिस कढ़ाई में बना रहे हैं अपने बर्तन के हिसाब से देख लीजिए कैसे मसाले भुनेंगे, कितना पानी डालना है। तो मसाला भुन गया अच्छे से। अब इसी समय हम इसमें फ्रेश दही डालेंगे एक कटोरी। दही फ्रेश ही होनी चाहिए, खट्टी दही नहीं यूज करेंगे ना तो मसाले का सॉरी ग्रेवी का जो टेस्ट ना बिल्कुल मतलब खट्टा खट्टा चेंज हो जाता है, अच्छा नहीं लगता। तो फ्रेश दही, और दही डालते समय फ्लेम हमेशा स्लो रखेंगे, फ्लेम हमेशा स्लो रखेंगे और तुरंत मतलब चलाएंगे, आपस में मिक्स हो जाए सब कुछ, नहीं तो फटने लगता है। भूनने के बाद आधा कप पानी डाल देंगे। इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी मतलब पतली नहीं होती, इसमें थिक ग्रेवी हमको रखना है, तो थोड़ा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि अभी इसको थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए हम पकाएंगे ग्रेवी को, तो पानी अभी एब्जॉर्ब करेगा। इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छे से बॉयल हो गया है ग्रेवी, तो थोड़ा सा सूख गया है पानी, तो इसमें थोड़ा सा हम पानी थोड़ा सा फ़िलहाल और थोड़ा सा ऐड कर लेंगे। और जब बीच में जब हम पानी डालते हैं ना तो गर्म पानी ही यूज करना चाहिए। किसी भी कोई भी सब्जी अगर आप हम बना रहे हैं तो इसे ना सब्जी का जो टेस्ट है ना वो बदलता नहीं है, जैसा रहता है वैसे ही रहता है, बिल्कुल भी चेंज नहीं। ठंडा पानी डालने से चेंज हो जाता है। और बीच में पानी अगर जैसे हम लोग डरते हैं कि अरे बीच में कैसे पानी डालें, चेंज हो जाएगा टेस्ट, तो गर्म पानी डालने से बिल्कुल भी चेंज नहीं। तो आप मतलब निडर होके पानी डालें जितना आपको ज़रूरत है। तो मैंने बेसन का जो बॉल बनाया था, अब इसी समय हम इसका यूज करेंगे। ये होल वाला जो पलटा आता है ना, इसका यूज करेंगे हम। तो ये जो सीधा वाला है ना उसको यूज नहीं करना है, उल्टा साइड है। इस पे मुझे सेव की तरह झाड़ना है हाथ पे, हाथ से। तो इसमें थोड़ा तेल लगा देंगे ताकि बेसन इस पे चिपके ना, दोनों साइड तेल लगाएंगे।
तो कढ़ाई के ऊपर पलटा को ऐसे बीचों बीच रखेंगे और besan को इसके ऊपर से रखते हुए दबाते हुए करेंगे ताकि besan होल से नीचे गिरे। वो जो सेव झाड़ते हैं ना, नमकीन बनाते हैं, उस तरीके से ये होगा। तो मोटे वाले जो होल होते हैं ना, उसी पे करना है हमें, बहुत पतले वाले पे नहीं। तो ये वाला पलटा सही है इसके लिए। इस तरीके से देखिए, तो हमने आपको बताया था ना कि तेल हमने किस लिए ऐड किया था, besan का जो हम घोल रेडी कर रहे थे डो, तो इसीलिए उस समय तेल डालते थे कि आपस में जब besan का जो हम गिर रहा है ना लच्छा, तो ये आपस में चिपके ना, इसी के लिए हम तेल ऐड करते हैं थोड़ा सा। थोड़ा सा तेल डालने के बाद थोड़ा टाइट तो हो जाता है डो, लेकिन डालना ज़रूरी होता है। इस तरीके से देखिए कितना लंबा लंबा सा पूरा गिर रहा है। सारे besan को मैंने झाड़ लिया है ग्रेवी में। पाँच से सात मिनट के लिए इसको स्टीम से पूरा besan पक जाएगा। तो ये देखिए आप, थोड़ा नीचे से सूख गया है पानी, तो इसमें गर्म पानी, जब भी मैं पानी डाल रही हूँ तो गर्म पानी ही ऐड कर रही हूँ इसमें, तो गर्म पानी ही डालिएगा। तो थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे जिससे थोड़ा सा ग्रेवी इसमें पता चले, ग्रेवी बिल्कुल सूख गई है। हल्के हल्के हाथ से इसको चारों तरफ से हिलाएंगे, फिर आपस में मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर हमारा तरीका अच्छा लग रहा हो अगर बनाने का, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। तो देखिए इसी तरीके से इतनी थिक हमें ग्रेवी रखनी है इसकी, यही कंसिस्टेंसी रहेगी सब्जी की। तो इसमें हम लास्ट में आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे और साथ में कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी से फ्लेवर अच्छा आता है दोस्तों, आप इसको ऐड करिएगा। अगर आपको ना पसंद हो तो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन डालने से अच्छा आता है इसका फ्लेवर। इसको आपस में मिक्स कर लेंगे। तो मारवाड़ी स्टाइल का बेसन की सब्जी हमारी रेडी है। अब इसके साथ हम बनाएंगे lachha parantha. तो इसके लिए मैंने एक रोटी बेल लिया है। अब इसके ऊपर हम देसी घी फैलाएंगे, देसी घी में ही इसको बनाएंगे और ऐसे बनता भी देसी घी में ही है, टेस्ट अच्छा आता है। अब इसको पतला पतला ऐसे मोड़ते हुए फोल्ड कर लेंगे।
अब इसको गोल घुमा के फिर से लोई रेडी करेंगे, इसका चपटा कर लेंगे। अब इसको हम सूखा आटा लगाकर इसमें फिर से हम इसको मतलब बेलेंगे। अब इसको बेल कर रोटी की तरह फिर से वही प्रोसेस करेंगे, पूरा घी लगाकर फिर से इसको फोल्ड करेंगे। उस वाले besan की सब्जी अभी जो मैंने बनाई है ना, तो उसके साथ ही इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है उसको बनाने में। थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है रो-, लोई बना, बनाने के बाद, तो इसको हाथों से सेट कर लेंगे गोल करने के लिए। तो रोटी को अब हम सेक लेंगे। जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं बिल्कुल पतला, तो उतना पतला हम इसको नहीं। अब इसमें घी लगाते हुए अलट पलट कर सेक लेंगे हम। तो दोस्तों दूसरा पराठा भी हमारा रेडी है। चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं बेसन की सब्जी के साथ। तो ये देखिए हमारी राजस्थानी स्टाइल की बेसन की सब्जी विद लच्छा पराठा रेडी है। तो इसको मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत सॉफ्ट रेडी हुआ है। इस तरह से पूरा ओपन हो जाता है दबाने के बाद।